हेलो एवरीवन, क्या आप लोग सभी तैयार हैं पढ़ने के लिए? तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा रोकड़ फसलें, जिनको अपन इंग्लिश में कहते हैं कैश क्रॉप। अब यहाँ पर मैं बात करूं कि एक छोटा सा क्वेश्चन पुटअप क्या होता है कि कैश क्रॉप कौन-कौन सी क्रॉप, मतलब यहाँ पर एग्जांपल की अपन बात करें तो आप इसको जरूर नोट कीजिएगा। आईसीआर और जेट में यहाँ से क्वेश्चन पुटअप कर लेता है, तो मैं यहाँ पर आपको नोट करवा देता हूँ, आप डेफिनेटली इसको नोट कीजिएगा दोस्त। तो कैश क्रॉप वन सेकंड कौन कौन सी होती है, एक बार भाई अपन इसको थोड़ा सा कलर मैच कर लेते हैं। ओके, नोट कीजिएगा यहाँ पर। देखो एक तो हो गया यहाँ पर गन्ना, एक तो क्या हो गया भाई गन्ना, एक इसके अलावा आलू, गन्ना, इसके अलावा आलू, इसके अलावा कपास, इसके अलावा कॉफी, इसके अलावा चाय, और इसके अलावा रबर, और इसके अलावा नारियल, और एक फसल आती है गवार, चुकंदर भी यहाँ पर अपन लेते हैं दोस्त। तो ये सभी फसलें कैश क्रॉप के रूप में, एग्जाम्पल के रूप में लेते हैं। मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां से पुटअप होता है दोस्त। मैं दोबारा एग्जाम्पल नाम ले रहा हूं यहाँ पर, गन्ना, आलू, कपास, रबर, कॉफी, चाय, नारियल, गवार और चुकंदर, ये एग्जाम्पल हो गया। अब मैं आपको बताने वाला हूं कि कैश क्रॉप इन्हीं फसलों को क्यों कहते हैं, इनको हिंदी में रोकड़ फसलें कहते हैं, नकदी फसलें कहते हैं, तो क्यों कहते हैं, इसका रीजन क्या है? तो इनका रीजन ये है, प्रमुख उद्देश्य ये होता है कि इनसे भाई रोकड़ मतलब नकदी मतलब नगद पैसा लेना, कि भाई मंडी में बेचा और सीधा पैसा है। अब फिर आप ये कहोगे सर हम गेहूं को भी बेचते हैं तो पैसा ही तो आता है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन गेहूं का अपना मुख्य उद्देश्य ये नहीं होता कि उसको अपन बेचेंगे, राइट, ये उद्देश्य नहीं होता। लेकिन इन फसलों का जो प्रमुख उद्देश्य होता है वो बेचना होता है कि भाई फसलों की कटाई की और तुरंत बेच दिया, गन्ने की कटाई की तुरंत बेच दिया। तो इन फसलों को लगाने का प्रमुख उद्देश्य हमारा यह होता है कि पैसा कमाना, और वो भी नकद आना चाहिए, रोकड़ आना चाहिए। आप सब रोकड़ा जानते हो भाई, ठीक है, इसलिए इन फसलों को रोकड़ फसलें भी कहते हैं। और लास्ट टाइम में हमने देखा था हरे चारे वाली फसलें जिनमें बरसिम और रिंजगा था। भाई सबसे अच्छी हे बरसिम की बनती है, आपको पता होना चाहिए। साइलेज सबसे अच्छा मक्का का बनता है, तो याद रखना हे बरसिम, हे बरसिम, ठीक है भाई। प्रोटीन्स की मात्रा काफी अच्छी होती है। तो चलिए पहले अपन फर्स्ट यहाँ पर रहेगा अपनी शुगर केन। भाई गन्ने के बारे में देखते हैं, शुगर केन इसको बोलते हैं। आपको पता होना चाहिए भाई शुगर केन जो शब्द है ना दोस्त, ये संस्कृत भाषा का शब्द है। से शुगर केन, से संस्कृत शब्द आपको मैं और बताऊं यहाँ पर तो कपास भी आता है, खाद्य भी आता है, कृषि शब्द भी संस्कृत भाषा का था, राइट। बॉटनिकल नेम की बात करें तो से शुगर केन, से सेकेरम ऑफिसिनेरम, सेकेरम ऑफिसिनेरम। फैमिली इसकी वही पोएसी, दूसरा नाम है ग्रेमिनी, और तीसरा आता है दोस्त यहाँ पर घास फूल, ये इसके अन्य नाम है, ठीक है।
तो गैसे ग्रेमिनी, गैसे गन्ना, राइट, याद रखना, गैसे गन्ना, गैसे ग्रेमिनी इसकी फैमिली होती है। सैसे सुगरकेन, सैसे संस्कृत यहाँ पर भाषा का शब्द है। अब इससे भाई यहाँ पर ओरिजिन पैलेस की बात करते हैं तो एक भारत भी आता है और इसका चीन भी आता है, राइट। अब बात करें आगे कि भाई इससे चीनी बनाई जाती है, इससे गुड़ बनाया जाता है और इसके अलावा गन्ना मिलों से प्राप्त सीरा या मोलासिस जो कि शराब बनाने के काम आता है। याद रखना सीरा या मोलासिस क्या होता है भाई, अपन गर्मियों के दिनों में जूस पीते हैं, मार्केट में जाते हैं जूस पीने के लिए, गन्ना वाला जो भाई साहब है जूस निकालता है भाई, ठीक है, तने से। अब जूस निकालने के बाद जो कचरा शेष बचता है ना, कचरा, उसको अपन सीरा या मोलासिस कहते हैं। वो अम्लीय प्रकृति का होता है दोस्तों, ध्यान रखना, और उसको अपन क्षारीय मृदाओं को सुधारने के भी काम में लेते हैं, राइट। तो जो कचरा बचता है शेष जूस को निकालने के बाद, उसको अपन सीरा या मोलासिस कहते हैं। ओके, फिर देखिएगा इसकी पत्तियों से कागज और कार्ड बनाए जाते हैं, कंपोस्ट खाद के काम आता है और इसकी उत्पत्ति भारत स्थान मैंने बता दी है। और सबसे ज्यादा ये गंगानगर में होता है। गैसे गन्ना, गैसे गंगानगर, गैसे गन्ना, गैसे ग्रेमिनी, मेरे हिसाब से कोई समस्या नहीं है बच्चों, ठीक है। आगे चलते हैं, गन्ना सबसे ज्यादा राजस्थान में कहां पर हुआ, मैंने आपको बता दिया गंगानगर। भारत में पूछे तो यूपी। क्लियर दोस्तों। क्लाइमेट की बात करें तो उष्ण कटिबंधीय, मतलब इसको खरीफ सीजन में लगाया जाता है। अभी सीजन कौन सा चल रहा है, खरीफ का, मतलब दीपावली के आसपास ये आने वाला है, मतलब खरीफ में इसको लगाते हैं, राइट। टेम्परेचर की बात करें तो अंकुरण के समय 25 से 30 लेते हैं और उस समय आर्द्रता होनी चाहिए 50 से 55 प्रतिशत, राइट। यदि टेम्परेचर 31 से 37 रहता है तो उस समय आपको नमी थोड़ी ज्यादा चाहिए, आपका मतलब फसल को ज्यादा चाहिए, राइट। टेम्परेचर यदि कम होता है तो नमी कम होती है, बात को समझ गए। यदि टेम्परेचर बढ़ा तो नमी भी ज्यादा चाहिए, टेम्परेचर कम हुआ तो नमी भी कम चाहिए। जैसे कि सर्दियों में पानी अपन कम पीते हैं, प्यास कम लगती है, लेकिन वही पानी अपन गर्मियों में उतना पी सकते हैं कि नहीं, उससे ज्यादा पीते हैं, बिकॉज गर्मियों में प्यास ज्यादा लगती है। तो वही रीजन है, टेम्परेचर बढ़ा तो भाई प्यास भी बढ़ेगी, टेम्परेचर कम हुआ तो प्यास भी कम होगी। मृदा की बात करें तो अच्छे जल निकास वाली ले सकते हैं, दोमट मिट्टी को, दोमट मिट्टी में भी इसको अपन लगा सकते हैं। यदि दोमट शब्द आता है तो मैंने आपको बारी बारी से रिवाइज करवाया, टेम्परेचर वही साढ़े छह से सात लेते हैं, चिकनी मिट्टी में भी लगा सकते हैं भाई, नाराज ना होना। फिर फील्ड प्रिपरेशन कैसे करते हैं, मतलब खेत की तैयारी कैसे करते हैं, तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि गन्ने की फसल एक गहरी सब सोइलर मिट्टी से पहले अपन खेत को तैयार करते हैं, मिट्टी को पलटते हैं, बढ़िया इसमें गोबर की खाद वगैरह डालते हैं, ठीक है। और इसके अलावा जो भी कीट वगैरह उनके बचने के लिए उनको मिथाइल पैराथियान दो प्रतिशत का यूज में लेते हैं, राइट। वैरायटी की बात करें तो वैरायटी में शीघ्र पकने वाली वैरायटी है, मतलब जो जल्दी पकती है। अब यहां पर एक आपको कॉमन वर्ड मिलेगा को। व्हाट इज को? सी ओ। को का मतलब होता है दोस्त कोयम्बटूर। क्या होता है भैया जी? कोयम्बटूर। और कोयम्बटूर कहां पर है? तमिलनाडु। यहां पर क्या है? S B I. What is S B I? Sugar cane breeding institute, मतलब गन्ना प्रजनन संस्थान। याद रखना दोस्तों, गन्ना प्रजनन संस्थान कहां पर है? कोयम्बटूर। और कोयम्बटूर कहां पर है भैया जी? तमिलनाडु। दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि जितनी भी फसलें हैं वो 12 महीने में तैयार हो जाती है, लेकिन एकमात्र ऐसी फसल है गन्ना जो 18 महीने में तैयार होता है। मेरी बात को समझ गए? अब ऊपर वाले जो 6 महीने हैं एक्स्ट्रा, इसमें प्रॉब्लम क्रिएट हो गई। अब साहब यहां पर प्रॉब्लम क्रिएट हो गई तो करे तो क्या करे, सोचने की बात है, सोचना तो पड़ेगा कि भाई भाई साहब 12 महीने में जो फसल तैयार हो रही है वो 18 महीने में होने को तैयार होने वाली है, मतलब 6 महीने एक्स्ट्रा हो गए। तो 6 महीनों में उसको तापमान भी देना पड़ेगा, पोषक तत्व भी देना पड़ेगा, काफी सारी चीजें उनको देनी पड़ेगी। तो वैज्ञानिकों ने क्या किया कि इसके लिए पर्टिकुलर एक अलग इंस्टीट्यूट बना दिया, एसबीआई, कि भाई साहब तेरे लिए एसबीआई का बैंक स्टार्ट कर देते हैं, शुगर केन ब्रीडिंग इंस्टीट्यूट। उसमें जो भी हम नई वैरायटी तैयार करेंगे उन वैरायटियों को इस प्रकार से तैयार करेंगे कि उनको अलग मतलब एक्स्ट्रा टेम्परेचर की आवश्यकता नहीं होगी। जो 6 महीने हैं उनमें वो अपने आप सर्वाइव कर लेगा क्लाइमेट से, जो भी उसको चाहिए, राइट। इसके अलावा गन्ने का दूसरा इंस्टीट्यूट है I I S S, Indian Institute of sugar cane research, sorry I I S R. क्या है दोस्तों? I I S R, Indian Institute of sugar cane research. ये कोयम्बटूर ना होके ये कहां पर है? लखनऊ में है दोस्तों, राइट। तो ध्यान याद रखना कि यहाँ पर गन्ने में 6 महीने के लिए जो एक्स्ट्रा टेम्परेचर वगैरह चाहिए उसके लिए एसबीआई इंस्टीट्यूट को स्टार्ट किया गया था। और सीओ कहीं भी शब्द मिले वो कॉमन है, वो भाई साहब किसकी वैरायटी होगी? गन्ने की वैरायटी होगी। तो को 7314 यहाँ पर बहुत सारी वैरायटियां दे रखे हैं भैया जी, ओके। इसके अलावा मध्यम से देर पकने वाली आप यहाँ पर देख सकते हैं, नई किस्में यहाँ पर देख सकते हैं, मध्यम से देर तक पकने वाली वैरायटियां देख सकते हैं। बीज दर की बात करें तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि जो शुगर केन होता है इस प्रकार से देखना भाई, यहाँ पर काफी काम की बात मैं बताने वाला हूं। ये शुगर केन है भाई, और शुगर केन का मैंने तना बना दिया है, राइट। अब इसमें करते क्या है कि जो ऊपरी वाला भाग होता है ना, ऊपरी वाला भाग, ऊपरी 1/3 भाग बुआई के काम में लेते हैं। क्यों? क्योंकि ऊपर वाले भाग में आंखों की संख्या ज्यादा होती है। जैसे अपन भाई दीपावली के दिन भाई ईख लाते हैं, गन्ना लाते हैं, तो अपन चूसने के काम में लेते हैं, तो कौन सा भाग लेते हैं भाई जिससे अपन रस निकालते हैं, ऊपर वाला भाग या नीचे वाला? डेफिनेट नीचे वाला। क्यों? ऊपर वाला थोड़ा सा, अ, कम मीठा होता है, तो अपन भी बड़े चंचल हैं भाई, ऊपर वाला नहीं हम तो नीचे वाला लेंगे। चलो ठीक है साहब। अब आप गौर से देखना कि यहाँ पर ऊपर वाले भाग में छोटी छोटी कलिकाओं की संख्या ज्यादा होती है, जिनको अपन पेलिए बोलते हैं, राइट।
तो इसको अपन बोलते हैं कैन. इंग्लिश में क्या बोलते हैं? कैन बोलते हैं, टुकड़ा बोलते हैं। तो ऊपरी एक बटा तीन भाग काम में लेते हैं, जिनकी संख्या होती है तीन। तीन आंख वाले टुकड़े और एक बटा तीन ऊपरी भाग काम में लेते हैं, नीचे वाले भाग में नहीं लेते। नीचे वाले भाग में शुगर ज्यादा होती है, ऊपर वाले भाग में शुगर कम होती है और ये जो काम करता है ये ऑक्सिन हार्मोन काम करता है, राइट। तो यदि गन्ने को पूरा भी यदि भूमि में अपन एक साथ लगाते हैं ना, पूरा भूमि में, तो भी आप ये देखना कि आगे वाला मतलब ऊपर वाला भाग अंकुरित होगा। मेरी बात को समझ गए? ठीक है। अब आगे देखते हैं इसमें थोड़ा सा और कि भाई साहब इसमें तीन आंख वाला टुकड़ा काम में लेते हैं, क्योंकि यहां पर देख सकते हैं पूरा गन्ना बोने पर ही ऊपर वाला सिरा भाग अंकुरित होता है। सिरे पर पाए जाने वाले हार्मोन्स बता दिया कि भाई साहब ऑक्सीजन हार्मोन स्रावित होता है जो नीचे वाले भाग को अंकुरित नहीं होने देता, राइट। फिर अब ये जो सारी प्रोसेस हुई उसको टॉप टॉप डोमिनेंस कह दिया। टॉप डोमिनेंस क्यों हुआ? टॉप डोमिनेंस इसलिए कहा है कि भाई गन्ने को हमने पूरा एक साथ लगा दिया, ठीक है, पूरा एक साथ लगाने के बाद भी ऊपर वाला भाग अंकुरित हो रहा है। अब ऊपर वाला भाग अंकुरित क्यों हो रहा है? क्योंकि उसको ऑक्सीजन हार्मोन स्रावित कर रहा है, मतलब ऑक्सीजन हार्मोन उसको रोक रहा है नीचे वाले भाग को कि मैं भाई साहब नीचे वाले भाग को अंकुरित नहीं होने दूंगा, रोक लिया। अब ये पूरी जो प्रोसेस है उसको अपन कहते हैं टॉप डोमिनेंस, राइट। अब ऊपरी भाग क्यों काम में लेते हैं, इसका भी कारण देख लेते हैं, क्योंकि ऊपर की कलिकाओं की अंकुरण क्षमता अधिक होती है और ऊपरी भाग की कलिका पत्तियों से ढकी रहती है जो कीटों से सुरक्षा करती है, मतलब ऊपर वाला भाग पत्तियों से ढका रहता है। अब यहाँ पर पत्तियों से ढका हुआ है तो भाई कीट रोग का प्रभाव नहीं होगा, बारिश कितनी हो कोई नुकसान नहीं होगा, टेम्परेचर कितना ही हो, छांव है कोई नुकसान नहीं होगा, राइट। फिर ऊपर के भाग की लंबाई कम होने से प्रति इकाई आंखों की संख्या ज्यादा होती है। बीज दर की बात करें तो 45 से पचास हजार लेते हैं और इनके वजन की बात करें तो 60 से 70 क्विंटल प्रति हेक्टेयर हो जाता है, राइट। आगे देख लेते हैं भैया जी, ये रहा। टुकड़ों की बात करें इनका वजन की तो 60 से 70 क्विंटल यहां पर हो जाता है, ओके। बीजोपचार की बात करें भाई, यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। देखो आपको बीज दो नंबर का क्वेश्चन पूछेगा ट्वेल्थ बोर्ड में, दो नंबर का बीजोपचार से क्वेश्चन कहां से पूछता है? आलू से, गन्ना से, ग्वार से, कपास से। चार फसलें मैंने बता दी, यहां से दो नंबर का क्वेश्चन आपकी बीजोपचार से पूछता है। इसके अलावा किसी भी फसल से आपको बीजोपचार नहीं पूछेगा। देखते हैं तो इसमें एगेलोल लेते हैं 0.5 प्रतिशत और एरिटोन लेते हैं 0.25 प्रतिशत। बाकी इसमें दवा और पानी की मात्रा मिक्स करते हैं, कार्बेंडाजिम भी लेते हैं, सभी को मिक्स करके और अपन बुआई के पहले टुकड़ों को उपचारित करते हैं। इसके अलावा चूने के घोल से भी टुकड़ों को उपचारित करते हैं। और यदि हार्मोन की बात करें तो 10 ppm N A A naphthalene acetic acid, N A A naphthalene acetic acid और यहाँ पर जड़ों की पर्टिकुलर बात करें तो जड़ों के लिए ध्यान रखना दोस्त आई बी ए काम में लेते हैं, इंडोल ब्यूटायरिक एसिड, राइट। बुआई का समय और विधि बात करें तो भाई यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि सर्वोत्तम समय है वो अक्टूबर और नवंबर है, ठीक। लेकिन बसंतकालीन गन्ने को अपन सबसे ज्यादा लेते हैं जो फरवरी मार्च में लगाते हैं, क्योंकि बसंत पंचमी कब आती है ध्यान रखना दोस्त, फरवरी मार्च में आती है। कैसे याद रखोगे, बसंत पंचमी कब आती है, फरवरी मार्च में, तो फरवरी मार्च में लगाते हैं। और वर्षाकालीन जो गन्ना होता है उसको जुलाई में लगाते हैं। ध्यान रखना अपन अधिकतर कौन सा लगाते हैं, वर्षाकालीन लगाते हैं। और वर्षाकालीन गन्ने को क्या कहते हैं, अड़साली गन्ना। ध्यान रखना दोस्त, वर्षाकालीन गन्ने को क्या कहते हैं, अड़साली गन्ना। बुआई की विधि क्या है भाई, तो भाई समतल खेत में लगा सकते हैं, ट्रैक्टर से चालित यंत्र से लगा सकते हैं, इसके अलावा अपन कुंड बनाकर इस विधियों को लगा सकते हैं, समतल भूमि में भी इसको लगा सकते हैं, जिसको अपन कहते हैं sugar cane planter, right. Sugar cane गन्ना, प्लांटर मतलब पौधा। और इसके अलावा सिरे से सिरा मिला सकते हैं और आंख से आंख, मतलब सिरे से सिरा मिला सकते हैं, आंख से आंख मिला सकते हैं, मतलब टुकड़े एक दूसरे के कांटेक्ट में होने चाहिए, आंखें मिलनी चाहिए, आंखों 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 से ये बातें करते हैं और फिर क्या हो जाता है, अंकुरण हो जाता है। खाद उर्वरक की बात करें तो भाई बिल्कुल नॉर्मल सी बात है कि इसमें अपन अन्य फसलों से ज्यादा एफ I am लेंगे। एफ I am बोले तो फार्म यार्ड मैन्योर, गोबर की खाद, जो 50 से 60 टन है। नाइट्रोजन भैया जी यहाँ पर 50 से 60 होता है, फास्फोरस 40, सॉरी नाइट्रोजन 120 से 150, फास्फोरस 50 से 60 और यहाँ पर पोटास है वो 40 है भाई। ओके, आगे देखिएगा, यहाँ पर बात करते हैं सिंचाई की। तो भाई सिंचाई में आता है क्या, क्रांतिक अवस्था। सिंचाई से मतलब सीधा होता है क्रांतिक अवस्था। क्रांतिक अवस्था क्या होता है बच्चों, ऐसी अवस्था जिस समय पौधे को पानी की सबसे ज्यादा आवश्यकता हो और उस समय यदि हम उसको पानी ना पिलाएं, सिंचाई ना करें, तो सीधा सीधा उत्पादन पर प्रभाव पड़ता है। और यदि उस समय हमने उसमें सिंचाई कर दी तो उत्पादन बहुत अच्छा होता है, राइट। तो क्रांतिक अवस्था इसमें होती है अंकुरण के समय। एक तो हो गया अंकुरण के समय और एक हो गया भाई इसमें रस बनते समय। ये इसकी सबसे अंकुरण या मुख्य अवस्था है, राइट। तो याद रखना यहां पर कि भाई गन्ने को अपन किस उद्देश्य से लगाते हैं भाई, उसमें जूस की मात्रा ज्यादा से ज्यादा हो तो उसकी क्रांतिक अवस्था भी क्या आएगी, जूस बनते समय या रस बनते समय, राइट। अंतराकृषि का मतलब है कि इंटरक्रॉपिंग, अपन कृषि की जो क्रिया है निराई गुडाई कब करते हैं, कब करनी चाहिए, तो देखिएगा। और उसके लिए अपन सीमाजीन 50% काम में ले सकते हैं, एट्राजीन काम में ले सकते हैं और 1000 लीटर पानी में मिलाकर फसल पर क्या कर देंगे, छिड़काव कर देंगे, राइट। चलेगा। मिट्टी चढ़ाना, जिसको क्या कहते हैं अपन, यहां पर देखें अर्थिंग अप, इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं भाई, अर्थिंग अप कहते हैं। अर्थिंग अप, अर्थिंग अप का मतलब है कि मिट्टी चढ़ाना। जैसे गन्ना होता है, एक बार मैं यहां पर आपको थोड़ा सा समझाता हूं।
ये गन्ना है भाई, और ये गन्ना की क्या है भाई, जड़ें। तो ये जो जड़ें होती है ना, ये कई बार क्या होता है कि यहाँ पर बाहर निकल जाती है। तो इन जड़ों को अपन किससे ढकते हैं भाई, मिट्टी से ढकते हैं। किससे ढकते हैं भैया जी, मिट्टी से। यदि इन जड़ों को नहीं ढकेंगे तो पौधा पूरा, थोड़ा सा प्रेशर लगा पानी का, हवा का प्रेशर लगा तो गिर जाएगा। तो इसके ऊपर क्या चढ़ाते हैं, मिट्टी, राइट। उसी को अपन क्या कहते हैं, मिट्टी चढ़ाना है, अर्थिंग अप। कब करते हैं भाई, फरवरी मार्च में करते हैं। बंदाई, बंदाई का मतलब है दोस्तों कि जैसे गन्ना है एक पौधा, राइट, सामने देखना पूरा फोकस, ये गन्ने का पेड़ है, एक बार देखो भाई सामने, ओके, ये गन्ने का पेड़ है, राइट, थोड़ी बहुत हवा चली गिर जाएगा। जैसे बाजरे का पौधा होता है भाई, बाजरे का पौधा होता है, आपने देखा होगा अभी इस समय चल रहा है सीजन, बाजरे का पौधा है और थोड़ी बहुत हवा चली गिर जाएगा। तो उसको बचाने के लिए अपन क्या करते हैं कि चार पांच पौधों को एक जगह कर लिया, ऐसे कर लिया। अब क्या करते हैं कि भाई ऊपर से ऊपर इस सिरे से बांध देते हैं, चार पांच पौधों को एक जगह किया और ऊपर से क्या कर दिया भैया जी, बांध दिया, राइट। ऐसे क्या करते हैं कि गन्ने के टुक-, चार पांच टुकड़ों को या टुकड़ों को नहीं, चार पांच पौधों को एक जगह करके एक जगह कर लेते हैं और ऊपर से क्या कर देते हैं, बांध देते हैं। अब चाहे हवा का कितना ही प्रेशर लगे वो गिरेगा नहीं, क्योंकि चार पांच पौधों को हमने एक जगह कर दी। उसको क्या कहते हैं, प्रोपिंग, मतलब बांधना। इंग्लिश में क्या कहते हैं इसको, प्रोपिंग कहते हैं भाई। नोट कर देता हूं यहां पर, प्रोपिंग, राइट। तो प्रोपिंग का संबंध किससे है, गन्ने से। अर्थिंग अप का, अर्थिंग अप की क्रिया मूंगफली में भी करते हैं, ग्राउंड नट में भी करते हैं, राइट। कीटों की बात कर लेते हैं यहाँ पर, तो कीट का ज्यादा प्रभाव होता नहीं, लेकिन रोग इसमें कौन कौन से होते हैं आपको मैं बता दूं। एक तो लाल सड़न, कौन सा रोग होता है भाई, लाल सड़न, और एक होता है लाल सड़न हो गया रेड रॉट, और रेड स्ट्रीप लाल धारी, एक लाल धारी होता है भाई। ठीक, दो रोग होते हैं, एक तो लाल सड़न होता है जिसमें सड़ जाता है, एक लाल धारी जिसमें गन्ने के बीच में धारियां पड़ जाती है पिंक कलर की, राइट। फंजाई कवक से होता है, ये कवक से होता है, सॉरी। कटाई की बात करें तो भाई कटाई कब करेंगे, जब पूर्ण रूप से पक जाए, बढ़िया वाला जूस भर जाए, जब उनको बजाएं तो वो धातु की तरह उसमें आवाज आनी चाहिए, राइट। और यदि रिफ्रैक्टोमीटर से अपन चीनी की मात्रा को देखें, रिफ्रैक्टोमीटर चीनी की मात्रा को देखते हैं तो 20 डिग्री यहाँ पर पाठ्यांक आना चाहिए, तो समझ जाना गन्ना तैयार है, राइट। उपज की बात करें तो 80 से 100 टन रहेगा उपज। गन्ने की पेडी, पेडी या रेटोनिंग, रेटोनिंग का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पुटअप होता है। रेटोनिंग का मतलब है दोस्तों कि यहां पर देखिएगा, आपको मैं थोड़ा सा समझा देता हूं। ये गन्ना है, ये क्या है भाई, गन्ना है। अब गन्ने की हमने कटाई कर ली, पूर्ण रूप से तैयार हो गया, अच्छा वाला जूस था, 20 डिग्री यहाँ पर रीडिंग जबकि तो उसमें चीनी पाई गई। अब उस गन्ने की हमने कटाई की, इतनी थी, मतलब इतने वाले भाग को भूमि के ऊपर छोड़ दिया, राइट, और इसकी हमने क्या कर दी, कटाई। अब ये गन्ना यहां से क्या होगा, दोबारा से फुटान करेगा। क्या करेगा दोस्त, फुटान करेगा। अब दोबारा से जो फुटान किया है ना, उसी को अपन रेटूनिंग कहते हैं। मतलब एक फसल को लेने के बाद, उसकी कटाई की और उसी फसल से पुनः दूसरी फसल तैयार करना, उसे ही अपन क्या कहते हैं, रेटोनिंग। तो उम्मीद है दोस्तों मैंने आपको जो इन्फॉर्मेशन बताई है शुगर केन के बारे में वो आपको समझ में आ गई होगी। अगला जो हमारा लेक्चर रहेगा वो पोटैटो पर रहेगा, आलू के बारे में अपन डिस्कस करेंगे। यदि सेशन अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिएगा और अपनी जो क्लास है वो शाम सात बजे होती है डेली, तो अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें। Thank you.